सो फाइनली गाइस एक ऐसा एआई वेबसाइट आ चुका है जिसमें आपको जिस भी तरीके का यूट्यूब थंबनेल की जरूरत है वो सिर्फ इसमें लिखना है और लिखते ही चुटकियों में प्रोफेशनल थंबनेल बन के रेडी हो जाएगा। तो वीडियो को लाइक करके फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए फटाफट इस एआई वेबसाइट से थंबनेल बनाना सीखते हैं। सो गाइस सबसे पहले क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है और यहाँ पर टाइप करना है चैट जीपीटी और सर्च कर देना है। फर्स्ट में ये वेबसाइट आ जाएगा, इसी को आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पर स्टार्ट नाउ पे क्लिक कर दे। और हाँ गाइस, अगर आप इस वेबसाइट को अपने फोन में इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको डेस्कटॉप मोड में ओपन कर ले और इस चैट जीपीटी में लॉग इन कर ले। इसके बाद गाइस आप जिस भी कैटेगरी का थंबनेल बना रहे हैं उसका यहाँ पर सिर्फ टॉपिक लिखना है। उससे पहले यहाँ पर कुछ वर्ड लिखना है, जैसे कि suggest me a YouTube thumbnail idea for the title. सबसे पहले तो चैट जीपीटी को ये बताना है कि चैट जीपीटी मुझे एक यूट्यूब थंबनेल का आइडिया दो जिसमें टाइटल भी हो। आप जिस भी कैटेगरी का थंबनेल बनाना चाहते हैं सबसे पहले ये वर्ड लिखना जरूरी है। अब इसके बाद आपके थंबनेल का जो टाइटल है वो यहाँ पर लिखना है। जैसे कि आपने अभी देखा होगा फिलहाल में तुम्बाड़ मूवी बहुत चल रही है, तो मैं उसी का थंबनेल यहाँ पर जनरेट कर रहा हूँ। तो सिंपली यहाँ पर मैं तुम्बाड़ लिख दे रहा हूँ। चैट जीपीटी को ये भी बताना है कि आपका जो थंबनेल है वो किस कैटेगरी का है। फर्स्ट में आपको टाइटल डालना है, इसके बाद आपको कैटेगरी लिखना है। जैसे कि ये जो तुम्बाड़ मूवी हॉरर स्टोरी है तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा हॉरर स्टोरी। इतना लिखने के बाद गाइस यहाँ पर तीर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सर्च कर लेना है। थंबनेल आइडिया जनरेट होने लगा, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। सो ये देख सकते हैं थंबनेल आइडिया जनरेट हो गया है, लेकिन गाइस ये इंग्लिश में लिखा है तो हमें तो इंग्लिश आती नहीं है, तो हम कैसे समझेंगे कि हमारा थंबनेल में क्या क्या होगा। सो गाइस घबराए नहीं, अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है तो सबसे पहले तो ये आइडिया यहाँ से कॉपी कर लेना है। इसके बाद एक न्यू टैब लेना है और यहाँ पर सर्च करना है गूगल ट्रांसलेट। और गाइस फर्स्ट में यहाँ पर आपको इंग्लिश लिखना है और अभी हमने जो टेक्स्ट कॉपी किया था चैट जीपीटी से वो यहाँ पर पेस्ट कर देना है। अब जैसे हमने पेस्ट किया तो ये देख सकते हैं इंग्लिश जो वर्ड था वो हिंदी में ट्रांसलेट हो गया। अब आपके थंबनेल में क्या क्या यहाँ से पढ़ ले और आपको अगर अच्छा लगता है तो ऐसे ही रहने दे। बाकी अगर आपको लगता है कि हाँ इसमें कोई फेरबदल करना है या कोई बदलाव करना है तो उसमें आप बदलाव कर सकते हैं। बाकी गाइस मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ। अब इसके बाद फिर चैट जीपीटी में जाएंगे और फिर से इसको कॉपी करेंगे। अब गाइस ये तो हमारा आइडिया जनरेट हो गया कि थंबनेल में क्या क्या होना चाहिए। बाकी गाइस अब हम थंबनेल जनरेट करेंगे। इसके लिए गाइस एक वेबसाइट है जिसका नाम है आइडियोग्राम और यहाँ से सर्च कर देना। फर्स्ट वेबसाइट आ जाएगा, इसको आपको ओपन कर लेना। इसमें आप साइन अप कर ले, मैंने ऑलरेडी इसमें साइन अप करके रखा हुआ है। अब गाइस यहाँ पर आपको क्लिक करना है, हमने जो कॉपी किया था चैट जीपीटी से उसी को यहाँ पर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद ये गाइस ऊपर वाला जो है ना इसको आपको हटा देना है। यहाँ पर एक जनरेट का ऑप्शन है, उससे पहले यहाँ पर कुछ सेटिंग कर लेते हैं। सबसे पहले तो इसको ऑटो में रखना है, इसका रेशियो सोलह बाई नौ रखना है, बाकी इसमें कोई बदलाव नहीं करना है। सीधा आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जनरेट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दें। फोर थंबनेल यहाँ पर डिजाइन होने लगे, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारा थंबनेल डिजाइन हो गया है, है ना कमाल का। गाइस यहाँ पर देख सकते हैं चार थंबनेल डिजाइन हुआ है, पहला ये है, दूसरा ये है और तीसरा ये देख सकते हैं गाइस कितना खतरनाक है। अगर आप अपने वीडियो में इसको यूज करेंगे ना तो भाई व्यूज तो भरमार आएंगे। इसे अगर डाउनलोड करना है तो यहाँ पर एक थ्री डॉट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि डाउनलोड का ऑप्शन है और यहाँ से जेपीजी पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर ले। ये डाउनलोड हो गया है, ठीक है। चलिए ये तो पहला तरीका है। अब यहाँ पर हम दूसरा तरीका जान लेते हैं कि जिससे हम खुद से लिख के अपने थंबनेल को डिजाइन कर सकते हैं। सबसे पहले फिर से हम चैट जीपीटी में जाएंगे, शुरुआत वाला जो मैंने लिखा था ये फिर से हम यहाँ पर लिख देंगे। अब गाइस एक कार्टून स्टोरी का थंबनेल यहाँ पर डिजाइन करके मैं आपको बता रहा हूँ। हमारे वीडियो का टाइटल है चिड़िया के जामुन की खेती। अब तो यहाँ पर हमने टाइटल लिख दिया, इसके बाद हम लिखेंगे कि ये किस कैटेगरी का थंबनेल है, तो ये है चिड़िया की कहानी। इसके बाद फिर इस तीर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ये जनरेट हो गया है। लेकिन गाइज इसको अभी कॉपी नहीं करना है, सीधा आपको जाना है गूगल ट्रांसलेट में। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको कैरेक्टर को किस तरीके से दिखाना है वो यहाँ पर लिखना है। बाकी टेक्स्ट पीछे का बैकग्राउंड वो मैं नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि चैट जीपीटी जनरेट करके दिया हुआ है। मैं सिर्फ कैरेक्टर को कैसे दिखाना है, कहाँ पर रखना है वो बता रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर लिखना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपका जो मेन कैरेक्टर है वो बताना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे मेन कैरेक्टर हमारे टूनी चिड़िया है, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा टूनी चिड़िया। पहले तो इस कैरेक्टर के बारे में बताना है कि आखिर ये कैरेक्टर क्या है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा कि टूनी एक चिड़िया है, ये अपने जामुन के पेड़ के नीचे खड़ी है। इतना हो गया। इसके बाद एक और चिड़िया, जैसे कि इसकी एक बहन है, जैसे कि रानो चिड़िया इसकी बहन है और ये भी जामुन के पेड़ के नीचे खड़ी है, लेकिन इनके जामुन के पेड़ को काला कौवा डंडे से पीट रहा है। ये देख के टूनी और रानो ये देख कर काला कौवा पर गुस्सा होती है। ठीक है, इतना आपको लिखना है। लिखने के बाद गाइस यहाँ से आपको इसको कॉपी कर देना है, मतलब आपको अपने थंबनेल में किस तरीके से कौन से कैरेक्टर को दिखाना है वो लिखना है। ये कॉपी कर लेना है। इसके बाद आपको जाना है आइडियोग्राम में, फिर इस टेक्स्ट में जाएंगे और सबसे पहले तो इसको हम हटाते हैं और अभी हमने जो कॉपी किया था, जो लिखा था वो यहाँ से पेस्ट कर देंगे। बाद फिर से हम यहाँ पर चैट जीपीटी में जाएंगे। अभी हमने ये टूनी वाला जो जनरेट किया था चैट जीपीटी से, ये आपको पूरा नहीं कॉपी करना है, सिर्फ यहाँ से लेके बैकग्राउंड तक, क्योंकि बैकग्राउंड टेक्स्ट कलर इसमें लिखा हुआ है। हमने सिर्फ कैरेक्टर के बारे में बताया हुआ कि कैरेक्टर कहाँ कहाँ पे होना चाहिए, तो हम सिर्फ इतना ही कॉपी करेंगे। आइडियोग्राम में जाएंगे और इसके नीचे हम पेस्ट कर देंगे। यहाँ से जनरेट का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जैसा लिखा था सेम टू सेम वैसा ही आ गया। ये देख सकते हैं टोनी ये रानो है और ये कौवा इनके जो जामुन है उसको डंडे से पीट रहा है, ये देख सकते हैं। दूसरा ये है, तीसरा ये है, चौथा ये है। मतलब आप देख सकते हैं जो हमने लिखा था सेम टू सेम वही आ गया। थ्री डॉट पे जाएंगे और यहाँ से डाउनलोड पे क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेंगे। सो, उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। सो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दे। और हाँ गाइस, अगर आप मोबाइल फोन से टू डी कार्टून वीडियो बनाना सीखना चाहते हैं तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन करें। इस कोर्स में हमने सिर्फ मोबाइल फोन से ही कंप्यूटर जैसा कार्टून वीडियो बनाना सिखाया है। इस कोर्स को दुनिया भर में दो हज़ार से भी ज़्यादा लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है। तो अगर आप भी हमारे कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहां से इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद।